Finally काफ़ी इंतज़ार के बाद आज मुझे मार्केट में कटहल मिल गए थे। तो आज मैं बना रही हूँ kathal ki sabji बिल्कुल देसी स्टाइल में। मतलब आज का पूरा खाना देसी स्टाइल में है और आज की सब्ज़ी आप ट्राई कीजिएगा ना ये वाली कटहल की, तो आप सब्ज़ी के साथ साथ प्लेट भी चाट जाएंगे। ये मेरा दावा, इतनी स्वादिष्ट बन करके तैयार होती है। तो कटहल ना मेरी बहुत ही फेवरेट सब्ज़ी है और आप में से बहुत सारे लोग बोल भी रहे थे कि आप kathal ki sabji बनाइए। मैं मार्केट जाती थी तो मैं हमेशा ढूंढती थी कि कटहल मिल जाए। कभी-कभी दिखते भी थे बट फ्रेश नहीं होते थे तो मैं लेकर नहीं आती थी। फ्रेश वाले का जो सब्ज़ी बनता है ना बहुत ही स्वादिष्ट लगता है खाने में। तो मैंने सबसे पहले क्या किया ना कि आगे साइड जो रहता है ना वो काट करके हटा दिया और पेपर पे रख के काट रही हूँ, क्योंकि इससे ना बहुत सारे मतलब दूध गम निकलते हैं। तो आप ना चॉपिंग बोर्ड पे रख के काटेंगे ना तो पूरा चिपचिपा सा हो जाएगा, फिर वो हटेगा नहीं जल्दी से। तो बेस्ट तरीका है कि आप पेपर पे रख के काटें ताकि बहुत ही अच्छे से ये कट जाए और बिल्कुल भी गंदा ना हो। तो सबसे पहले मैंने इसे टुकड़े टुकड़े में कर दिया है और उसके बाद मैं अब इसे छील रही हूँ। तो बहुत ही इजी है कटहल काटना, बहुत लोगों को बहुत सारी परेशानी होती है कटहल काटने में, बट मैं बहुत पहले भी काटती थी, मतलब शादी के पहले भी काटती थी, मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। हमारे तरफ जो बैठी होती है ना, हसुआ बोलते हैं उसे, उससे भी काटते थे। और जब भी आप कटहल काटे ना तो अच्छे से हाथों में सरसों का तेल लगा ले, चाकू में लगा ले, उसके बाद आप पोंछ ले हाथों को, बहुत ही अच्छे से क्लीन हो जाता है, बिल्कुल भी आपको चिपचिपा नहीं लगेगा। तो कटहल काट लिया है। अब हम क्या करेंगे ना कि बीच के पार्ट को हटाएंगे। कटहल में क्या होता है ना कि बीच का हार्ड पार्ट होता है, मतलब इसमें कोई भी टेस्ट नहीं होता है, अच्छे से पकेगी भी नहीं, इसे निकाल दिया जाता है। बहुत लोगों को मैंने देखा ये भी काट के खा, मतलब सब्जी बना देते हैं, बट इसमें कोई टेस्ट वगैरह नहीं होता है। तो इसे हम हटा देंगे इस तरह से। और उसके बाद मैंने इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में कर लिया है। तो ये छोटे वाले कटहल थे, आप इससे बड़े वाले कटहल की भी सब्ज़ी बना सकते हैं, बट छोटे वाले का भी बहुत ही अच्छा टेस्ट लगता है खाने में। तो आपको जिस भी साइज़ के मिले, मतलब इससे थोड़े बड़े चल सकते हैं, क्योंकि बहुत बड़े वाले का जो सब्ज़ी होता है ना बहुत अलग तरीके से बनाया जाता है, वो मिलेंगे तो वो भी कभी बताऊंगी। तो मैंने यहाँ पर कटहल को कुकर में डाल दिया है। साथ ही मैंने दो छोटे साइज़ के आलू लिए हैं, उसे मैंने दो टुकड़ों में कर दिया है। पानी डाल देंगे इसमें एक से डेढ़ कप के करीब और साथ ही नमक ऐड कर देंगे। और हमें क्या करना है ना, यहाँ पर कटहल और आलू को दो विसल आने तक के लिए पका लेना है। वैसे आलू डालना ऑप्शनल है, लेकिन डालेंगे तो बहुत ही अच्छी सब्जी बनेगी। अब हम बनाते हैं मसाला। तो ये जो मसाला है ना, आप किसी भी सब्जी में यूज़ कर सकते हैं, बट मैं यहाँ पर आज बना रही हूँ कटहल में डालने के लिए, बहुत ही अच्छा लगता है इसके साथ बनाने से। आप ऐसे पाउडर मसाले भी यूज़ कर सकते हैं, बट इस तरह से ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। तो मैंने यहाँ पर पैन में धनिया, जीरा, सूखी लाल मिर्च और दो तेज़पत्ता ऐड किया है और हल्का सा भून लिया है। अब मैं इसमें कुछ खड़े मसाले ऐड कर रही हूँ। गरम मसाले, एक बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची, तीन से चार लौंग, आठ से नौ मैंने काली मिर्च ऐड की है और छोटा सा टुकड़ा दालचीनी का ऐड किया है। हल्का सा सारे मसालों को यहाँ पर गर्म कर लेंगे। और इधर जो कटहल है ना उसमें दो विसल आ गई थी तो मैंने इसे बंद कर दिया है। अब मसाले यहाँ पर थोड़े से ठंडे हो जाए ना तो हम इसे ग्राइंड कर लेंगे। कोशिश कीजिएगा एकदम फाइन पाउडर बनाने की। और ये जो मसाला है ना आप किसी भी सब्ज़ी में यूज़ कर सकते हैं, बहुत ही स्वादिष्ट लगता है खाने में। मेरी मम्मी अक्सर ये मसाला बना करके मुझे दिया करती है जब भी मैं घर जाती हूँ। अभी मेरे पास ख़त्म हो गया है काफ़ी टाइम से, अभी घर जाऊँगी तो वापस लेकर के आऊँगी। तो ये जो मसाला है ना आप इसे ज़्यादा क्वांटिटी में बना करके तीन से चार महीने तक के लिए स्टोर कर सकते हैं और किसी भी सब्ज़ी में यूज़ कीजिएगा, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो यहाँ पर जो कटहल है वो भी हम चेक कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर जो कटहल सॉफ्ट हो गए हैं एकदम, इस तरह से स्पून अंदर जा रही है और आलू भी सॉफ्ट हो गए हैं। तो हम इसका पानी अलग कर लेंगे। तो आज की kathal ki sabji मम्मी के तरीके से बना रही हूँ। मतलब आज का खाने का जो थाली है वो देख करके लग रहा था कि मम्मी ने ही परोसा है, इतनी ज़्यादा देसी स्टाइल लग रही थी। और kathal ki sabji जनरली सरसों के तेल में ही बनाते हैं हम लोग, वैसे आप लोग जो भी तेल यूज़ करते हो बना सकते हैं। तो हम क्या करेंगे ना कि कटहल को यहाँ पर भून लेंगे थोड़ा सा, क्योंकि जब हम बाद में मसाले वगैरह ऐड करके भूनेंगे ना तो अच्छे से फिर भुनेगी नहीं। और कोशिश कीजिएगा ना कि जो kathal ki sabji है ना लोहे की कढ़ाई में या फिर cast iron की कढ़ाई में बनाइएगा, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। अभी मैंने इधर क्या किया ना, मिक्सर के जार में अदरक, मिर्च, लहसुन को पीस लिया है और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ दो प्याज। तो kathal ki sabji में ना प्याज की क्वांटिटी थोड़ी सी ज़्यादा रहती है तो बहुत ही अच्छी लगती है खाने में। वैसे आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन इस तरह से बनाइएगा आपको बहुत पसंद आएगा। जो कटहल थे ना वो भी इधर थोड़े से भुन गए हैं, तो हम क्या करेंगे इसे निकाल लेंगे। बहुत ज़्यादा देर नहीं भुना है मैंने कटहल को, यहाँ पर सिर्फ दो से तीन मिनट तक के लिए भुना है। कढ़ाई में ऑलरेडी थोड़ी सी तेल थी, वापस से मैंने थोड़ा और तेल ऐड किया है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ तेज़पत्ता और पंचफोरन। पंचफोरन में जीरा, कलौंजी, राई, मेथी, सौंफ, ये सारी चीज़ें रहती हैं। और उसके बाद मैंने क्या किया ना, इसमें प्याज ऐड किया है। एक प्याज को लंबा लंबा लच्छे में काट लिया है, वो ऐड किया है। जो हमने पिसा था वो हम बाद में ऐड करेंगे, जब ये कटा हुआ प्याज भुन जाएगा ना उसके बाद, क्योंकि जब हम पिसी हुई प्याज ऐड कर देंगे तो फिर ये भुनेगा नहीं। हल्का सा भुना है, जैसे कि ब्राउन सा हो गया, लाइट ब्राउन। अब हम इसमें ऐड कर देंगे जो अदरक, मिर्च, लहसुन और प्याज वाला पेस्ट था ना वो। और हम क्या करेंगे, इसे वापस से भुनेंगे। जो कटहल का टेस्ट है ना, मसाले को जब तक आप अच्छे से भुनेंगे नहीं वो आएगा ही नहीं। तो ध्यान रहे मसाले को आप अच्छे से भुनिएगा। वैसे ही सब्जी बनाने में थोड़ी सी ज़्यादा टाइम लगती है, लेकिन बनाने के बाद आप जो खाएंगे इसका टेस्ट लेंगे ना वो मतलब भूल नहीं पाएंगे। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ हल्दी और लाल मिर्च पाउडर, और इसमें कोई मसाला ऐड नहीं करेंगे, जो हमने मसाला तैयार किया था ना उसी मसाले से बनाएंगे।
आलू को मैं यहाँ पर छील ले रही हूँ और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ टमाटर, साथ ही साथ नमक ऐड कर देंगे। ध्यान रखिएगा नमक हमने कटहल बॉईल करते समय भी ऐड किया था। और जो मसाला बनाया था ना अभी, वो हम इसमें ऐड करेंगे दो छोटे चम्मच, क्योंकि इसमें धनिया जीरा अलग से हमने कुछ भी ऐड नहीं किया, इसीलिए मसाला दो चम्मच ऐड कीजिएगा। वापस से मैंने इसमें थोड़ा सा पानी ऐड किया ताकि जो मसाले हैं ना अच्छे से भुन जाए। आप देख सकते हैं मसाला बहुत ही अच्छे से भुन गया है। तो हम इसमें कटहल ऐड कर देंगे और साथ ही उबले हुए आलू। तो आलू को मैंने इस तरह से हाथों से मैश करके ऐड किया ताकि जो ग्रेवी है ना हमारी बहुत ही अच्छी बन करके तैयार हो, थोड़ी सी थिक बने। वैसे आप चाहें तो काट करके भी ऐड कर सकते हैं। वापस से इसे दो से तीन मिनट तक के लिए भून लेंगे कटहल, आलू और मसाले को। और अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी। तो पानी मैं बहुत ज़्यादा यहाँ नहीं ऐड कर रही हूँ क्योंकि मुझे लटपटी सी सब्ज़ी ज़्यादा अच्छी लगती है। वैसे आप इसे एकदम ड्राई सा रख सकते हैं बिना पानी ऐड किए हुए भी, वो भी बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। अब क्या करेंगे, ढक कर के इसे तीन से चार मिनट तक के लिए पका लेंगे। और इधर दाल बन के तैयार है। ये मूंग और अरहर की मैंने प्लेन दाल बनाई है, नॉर्मल तड़का मार करके, और साथ ही बना रही हूँ सलाद। तो मैंने यहाँ पर खीरा, बीटरूट, टमाटर, प्याज, थोड़े से मटर और हरा धनिया ऐड किया है। ये जो सैलेड है ना, मतलब सलाद ही बोलते थे हम लोग, पापा बनाते थे, बहुत ही अच्छा लगता था, खास करके गर्मी के टाइम में। और आप देख सकते हैं ये kathal ki sabji कितनी ज़्यादा लजीज लग रही है। आप एक बार इसे ट्राई कीजिएगा, आप हमेशा ऐसे ही बनाइएगा, ये इतनी अच्छी बन करके तैयार होती है, बहुत स्वादिष्ट लगती है। आप इसे राइस के साथ खा सकते हैं, रोटी के साथ खा सकते हैं, हमेशा ही बहुत ही अच्छी लगेगी। और अभी मैं यहाँ फ्राई कर रही हूँ कुछ हवा बड़ी, जो कि मम्मी बना करके मुझे देती है। हवा बड़ी को चरोरी भी बोलते हैं, ये चावल के आटे से बनी होती है। आप लोग इसे क्या बोलते हैं ज़रूर से बताइएगा। थोड़ा सा मैंने इसे फ्राई कर लिया है, बहुत ज़्यादा तो नहीं बनाती हूँ आजकल। तो यहाँ पर मेरी बिल्कुल झारखंड स्टाइल या फिर बिहारी स्टाइल थाली बन कर के तैयार है। एक एक चीज़ बहुत ही टेस्टी है। ट्राई कीजिएगा ये थाली और मुझे कमेंट करके बताइएगा। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।